Welcome to easy chemistry. Dear student, हमारा चैप्टर नंबर थ्री चल रहा है जिसका नाम है आयनिक इक्विलिब्रिया। तो आज हम उसका लेविस थ्योरी ये पैराग्राफ पढ़ने वाले हैं। तो Lewis theory of acid and base ऐसे पूरा नाम है। Paragraph number 3.3.3 Lewis theory. तो आपकी बुक में क्या लिखा है देखते हैं। A more generalized acid base concept was put forward by G. N. Lewis in 1923. According to this theory, acids and bases are defined as follows. तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट बात बताई गई है इस पैराग्राफ में कि जो केमिस्ट का नाम है जी एन लेविस, और ये थ्योरी कब पुट फोर्थ हुई? 1923 में, और ये बहुत ही जनरलाइज्ड एसिड बेस कंसेप्ट है, यानी कि ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेड और बहुत ही फेमस ऐसी थ्योरी है, इसको सभी ने एक्सेप्ट किया है और जितने भी लिमिटेशंस थे इससे पहले की जो थ्योरीज में वो सारे लिमिटेशंस यहाँ पर दूर हो गए हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि लेविस के मुताबिक एसिड और बेस की डेफिनेशन क्या है। एसिड, एक्चुअली हम इसको सिर्फ एसिड बोलने के बजाय लेविस एसिड ऐसे कहेंगे। एनी स्पेसीज दैट एक्सेप्ट्स, अभी एनी स्पेसीज का मतलब यहाँ पर स्पेसीज का मतलब क्या-क्या होगा बच्चों? एटम हो सकता है, आयन हो सकता है या मॉलिक्यूल। एटम, आयन और मॉलिक्यूल, उसको क्या कहा गया? स्पेसीज कहा गया। तो आप एनी स्पेसीज बोलने के बजाय एनी सब्सटेंस भी बोल सकते हैं। एनी स्पेसीज दैट एक्सेप्ट्स, जो एक्सेप्ट करता है, कबूल करता है, क्या एक्सेप्ट करता है? अ शेयर, यानी कि साझेदारी, हिस्सा कबूल करता है। In an electron pair is called Lewis acid. ये हिस्सा काय का है बच्चों? इलेक्ट्रॉन पेयर का हिस्सा वो एक्सेप्ट कर रहा है। बच्चों ये डेफिनेशन एग्जाम में ज़रा याद करने के लिए हार्ड है, इसलिए आप ये जो इजी डेफिनेशन मैंने नीचे दी है ये डेफिनेशन आप एग्जाम में लिखिए। देखिए क्या बोलेंगे, electron pair acceptor is called Lewis acid. Electron pair कबूल करने वाले को हम क्या कहते हैं? लेविस एसिड कहते हैं। इलेक्ट्रॉन पेयर कहा गया, पेयर यानी कम से कम कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? दो इलेक्ट्रॉन। तो एक इलेक्ट्रॉन पेयर का मतलब हो गया दो इलेक्ट्रॉन, टू इलेक्ट्रॉन पेयर का मतलब हो गया चार इलेक्ट्रॉन, थ्री इलेक्ट्रॉन पेयर का मतलब हो गया छः इलेक्ट्रॉन। समझ में आ रहा है आपको? तो यहाँ पर कम से कम एक इलेक्ट्रॉन पेयर या ज़्यादा से ज़्यादा कितने भी इलेक्ट्रॉन पेयर हो सकते हैं वहाँ पर। तो electron pair acceptor is called Lewis acid. ऐसा कोई भी एटम, आयन या मॉलिक्यूल जो इलेक्ट्रॉन के पेयर को एक्सेप्ट करता है उस एटम, आयन या मॉलिक्यूल को लेविस एसिड कहते हैं। तो एग्जाम में आपको कौन सी डेफिनेशन लिखना है? ये नीचे वाली easy definition, Electron pair acceptor is called Lewis acid. चलिए आगे देखते हैं। बेस, ये बेस को हम सिर्फ बेस बोलने के बजाय क्या बोलेंगे? Lewis base. क्या लिखा है देखिए, एनी स्पेसीज, फिर से स्पेसीज का मतलब क्या है? एटम, आयन और मॉलिक्यूल। That donates, जो डोनेट करता है, जो देता है, क्या देता है? अ शेयर, हिस्सा देता है, काय का? In an electron pair, electron pair का हिस्सा देता है, is called Lewis base. तो यहाँ पर शेयर ये वर्ड बार बार आ रहा है, तो शेयरिंग हो रही है। तो शेयरिंग कब होती है इलेक्ट्रॉन्स की? जब बॉन्ड तैयार होता है, और उस बॉन्ड का नाम क्या रहता है बच्चों? Covalent bond. लेकिन यहाँ पर ये जो हिस्सा है, साझेदारी जो हो रही है, शेयर, शेयरिंग जिसको हम कहते हैं, तो ये साझेदारी ये टू साइडेड नहीं है, यहाँ पर वन साइडेड साझेदारी हो रही है। कोई एक एटम दोनों इलेक्ट्रॉन दे रहा है, यानी यहाँ पर बराबर बराबर साझेदारी नहीं हो रही है, बल्कि यहाँ पर अनइक्वल शेयरिंग हो रही है। ओके, तो इसको हम इजी डेफिनेशन क्या तैयार करेंगे, देखिए, electron pair donor, electron pair देने वाले को is called Lewis base. आपको एग्जाम में यही डेफिनेशन लिखना है, electron pair donor is called Lewis base. Okay, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पेयर देने वाले को हम क्या बोल रहे हैं? Lewis base, और इलेक्ट्रॉन पेयर लेने वाले को हम क्या बोल रहे हैं? Lewis acid. चलिए अब इसको हम एक एग्जाम्पल के ज़रिए समझने की कोशिश करेंगे। इस एग्जाम्पल को देखिए बच्चों, चलिए यहाँ से देखते हैं। सबसे पहले आपको क्या नज़र आ रहा है? H positive है, H के सर पर पॉजिटिव चार्ज है, यानी फिर इस पर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है कि इलेक्ट्रॉन की कमी है? इस पर इलेक्ट्रॉन की कमी है। इलेक्ट्रॉन की कमी को हम काय से बताते हैं? पॉजिटिव चार्ज से बताते हैं। तो पॉजिटिव चार्ज का मतलब ये जो आयन है ये इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है, इस पर इलेक्ट्रॉन की कमी है, इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ये इलेक्ट्रॉन कबूल कर सकता है क्योंकि इसके अंदर वो सलाहियत मौजूद है। It can become electron acceptor, और इसीलिए इसके नीचे लिखा है एसिड। हम इसको लेविस एसिड बोलेंगे बच्चों, ये लेविस एसिड है, ऐसा बोले तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा, ये लेविस एसिड है। और इसकी रिएक्शन किसके साथ हो रही है? एन एच थ्री के साथ। एन एच थ्री में बच्चों आप देखिए कि सेंट्रल एटम नाइट्रोजन है और इसके अतराफ तीन हाइड्रोजन आपको नज़र आ रहे हैं, और ये तीनों हाइड्रोजन काय के ज़रिए जुड़े हुए हैं? बॉन्ड के ज़रिए। और हर एक बॉन्ड का नाम क्या है बच्चों? कोवैलेंट बॉन्ड, यानी ऐसा बॉन्ड जिसकी तैयारी के दौरान इलेक्ट्रॉन्स की बराबर बराबर साझेदारी हुई है, इक्वल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ है।
अब यहाँ पर नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन मौजूद है, जिसको यहाँ पर इस तरह से बताया गया। लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होता है कि ऐसी पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो अभी तक बॉन्ड की तैयारी में इस्तेमाल नहीं हुई है, तो ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन उसके पास है। मैं एक मिसाल देना चाहूँगा आपको कि जैसे कि हमारे पास जो फोर व्हीलर होती है, तो फोर व्हीलर में कंपनी की तरफ से फोर व्हीलर को फोर व्हील्स तो आते हैं, लेकिन एक व्हील एक्स्ट्रा आता है, जिसको हम क्या कहते हैं, स्टेपनी कहते हैं। तो स्टेपनी यूज़ होगी, लेकिन कब यूज़ होगी? इमरजेंसी में, कि आप ट्रैवलिंग कर रहे हो, अचा-, अचानक आपकी गाड़ी पंक्चर हो गई है, तो फिर आप वो व्हील एक्सचेंज करके आपके डिक्की में जो नया व्हील रखा हुआ है, जो कंपनी की तरफ से दिया गया है, जिसको हम स्टेपनी बोल रहे हैं, वो यूज़ होगा। तो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन और कुछ नहीं बल्कि स्टेपनी है, और कभी भी इसको इमरजेंसी में ये एटम उसको यूज़ कर सकता है। काय के लिए यूज़ कर सकता है? बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए, बॉन्ड की तैयारी में। तो देखिए यहाँ पर अमोनिया एन एच थ्री, इसमें सेंट्रल एटम नाइट्रोजन, ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दे रहा है। किसको दे रहा है? एच पॉजिटिव को, ओके, क्योंकि उसके पास ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन था जिसको हम लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, अ, कह रहे हैं। अब ये देखिए एरो जो बताया गया है, एरो इस तरह से बताया गया है, तो ये ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर बता रहा है। तो एरो का जो टेल है वो क्या बता रहा है कि इलेक्ट्रॉन कौन डोनेट कर रहा है। डोनर एटम से टेल शुरू हुई है और एक्सेप्टर एटम पर वो एरो का हेड है, ओके। तो हेड क्या बताता है? इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्टर को बताता है, और टेल क्या बताती है? इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर को बताती है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन के लेन देन की वजह से उनके बीच एक नया बॉन्ड तैयार हुआ है। इस बॉन्ड को आप देखिए, ये बॉन्ड आपको यहाँ पर एरो की शक्ल में बताया गया है। तो बच्चों ये, ये बॉन्ड और बाकी के जो तीन बॉन्ड है, अब नाइट्रोजन के अतराफ आप देखिए आपको टोटल चार बॉन्ड नज़र आ रहे हैं। एक ऊपर बॉन्ड है जिसको आप कोवैलेंट बॉन्ड बोलेंगे, एक साइड में है, ये भी कोवैलेंट बॉन्ड है, ये भी हाइड्रोजन के साथ कोवैलेंट बॉन्ड है। तीन हाइड्रोजन के साथ आपको कोवैलेंट बॉन्ड नज़र आ रहा है, लेकिन एक हाइड्रोजन के साथ आपको जो बॉन्ड नज़र आ रहा है इसको हमने कुछ अलग तरीके से बताया है एरो के ज़रिए। तो इस बॉन्ड को हम कोवैलेंट बॉन्ड नहीं बोलेंगे। क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि इस बॉन्ड की तैयारी में इलेक्ट्रॉन्स की बराबर बराबर साझेदारी नहीं हुई है, इक्वल शेयरिंग नहीं हुई है, यहाँ पर वन साइडेड शेयरिंग हुई है। इस बॉन्ड की तैयारी के लिए जो दो इलेक्ट्रॉन चाहिए थे वो दोनों भी इलेक्ट्रॉन किसने दिए हैं? नाइट्रोजन ने दिए हैं, हाइड्रोजन ने सिर्फ एक्सेप्ट किए हैं। तो इसलिए हम इसको बोलेंगे अनइक्वल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन।
तो इस बॉन्ड को हम कोवेलेंट बॉन्ड बोलने की बजाय इसको बोलेंगे कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड या कोऑर्डिनेट बॉन्ड। दो नाम है बच्चों, तीन नाम है इसके। पहला नाम कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड, या फिर आप इसको कोऑर्डिनेट बॉन्ड बोलिए, या तीसरा नाम है डेटिव बॉन्ड, डेटिव बॉन्ड, तीन नाम है। तो ये बॉन्ड यहाँ पर तैयार हुआ। तो ये एक ऐसा कंपाउंड आपको नजर आ रहा है जिसमें आपको दो टाइप के बॉन्ड नजर आ रहे हैं। पहला कौन सा बॉन्ड नजर आ रहा है? कोवेलेंट बॉन्ड, जो कि तीन हाइड्रोजन के साथ नजर आ रहा है, और एक चौथे हाइड्रोजन के साथ आपको कोऑर्डिनेट बॉन्ड नजर आ रहा है। अच्छा, अब ये पॉजिटिव चार्ज जो पहले H पॉजिटिव के सर पर था, इस पॉजिटिव चार्ज का क्या हुआ कि ये पॉजिटिव चार्ज अब पूरे इस मॉलिक्यूल पर फैल गया है। इसको कहते हैं डिस्पर्सल ऑफ पॉजिटिव चार्ज या डीलोकलाइजेशन ऑफ पॉजिटिव चार्ज हो गया है। अब पूरे मॉलिक्यूल पर फैल गया है, यानी नाइट्रोजन पर भी है और चारों हाइड्रोजन पर भी है। तो इसको हम कैसे बताएंगे? अब ये पूरे स्ट्रक्चर पर फैल गया है, इसलिए इसको हम पॉजिटिव चार्ज को हमने कहाँ लिखा है? यहाँ पर लिखा है। यानी एक स्क्वायर ब्रैकेट निकालेंगे और उसके सर पर हम जो है यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज लिखेंगे। इसका मतलब इस पूरे मॉलिक्यूल पर पॉजिटिव चार्ज फैल गया है, डिस्पर्स्ड हो गया है, डीलोकलाइज्ड हो गया है। और ऐसा डीलोकलाइज होने की वजह से अब यहाँ पर इसकी, इस आयन की स्टेबिलिटी बढ़ गई है। ओके, तो अब देखिए यहाँ पर कॉम्प, ये जो तैयार हुआ इसको हम क्या बोलेंगे? कॉम्प्लेक्स आयन तैयार हुआ है। ओके, और ये कॉम्प्लेक्स आयन को आप ऐसे भी लिख सकते हैं एन एच फोर पॉजिटिव, और इसका स्पेसिफिक नेम क्या है बच्चों? अमोनियम आयन। कौन सा आयन? अमोनियम आयन। समझ में आ रहा है आपको? चलिए उसके बाद अब यहाँ पर नेक्स्ट एग्जाम्पल हम देखते हैं। ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है। जो पहला कंपाउंड है यानी कि लेविस एसिड, ये क्या नज़र आ रहा है देखिए बी एफ थ्री, और इसकी रिएक्शन किसके साथ हो रही है? लेविस बेस, उसका नाम क्या है? एन एच थ्री। यहाँ पर लोन पेयर कौन दे रहा है? नाइट्रोजन दे रहा है। किसको दे रहा है? बोरॉन को। तो हमको बोरॉन और नाइट्रोजन को समझना पड़ेगा। बच्चों बोरॉन ये कहाँ पर मौजूद है? बी एफ थ्री में मौजूद है, बोरॉन ट्राइफ्लोराइड। इसमें सेंट्रल एटम कौन है? बोरॉन सेंट्रल एटम है। तो बोरॉन के अतराफ आपको अभी यहाँ पर कितने बॉन्ड नज़र आ रहे हैं? तीन बॉन्ड। ये पहला बॉन्ड है, ये दूसरा बॉन्ड है और ये तीसरा बॉन्ड। तीन बॉन्ड है और तीनों बॉन्ड का नाम क्या है? कोवैलेंट बॉन्ड, यानी ऐसा बॉन्ड जिसकी तैयारी के दौरान इलेक्ट्रॉन्स की इक्वल शेयरिंग हुई है। किसके किसके बीच? बोरॉन और फ्लोरीन के बीच। यानी कि बोरॉन का एक इलेक्ट्रॉन रहेगा और फ्लोरीन का एक इलेक्ट्रॉन, ऐसे दो इलेक्ट्रॉन मिलकर एक बॉन्ड तैयार करेंगे। तो बहरहाल बोरॉन के अतराफ आपको टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर नजर आ रहे हैं देखिए, एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन है तो दो बॉन्ड में चार इलेक्ट्रॉन, तीन बॉन्ड में छः, तो बोरॉन के तरफ आपको छः इलेक्ट्रॉन नज़र आ रहे हैं। हम ऐसे बोल सकते हैं कि बी एफ थ्री मॉलिक्यूल में बोरॉन के आउटर मोस्ट शेल में, वैलेंस शेल में यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन नज़र आ रहे हैं? छः इलेक्ट्रॉन। तो बच्चों बोरॉन का ऑक्टेट तो कंप्लीट नहीं हुआ, क्योंकि ऑक्टेट कब कंप्लीट होता है? जब उसके वैलेंस शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स होना चाहिए, तो इसके पास दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो इसका मतलब ये बोरॉन इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है, लेकिन इस पर पॉजिटिव चार्ज नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पर ये न्यूट्रल मॉलिक्यूल है, इस पर कोई चार्ज नहीं होता है। तो इसको हम बोलते हैं कि ऐसा ये न्यूट्रल मॉलिक्यूल है जिसके सेंट्रल एटम, जिसका जो सेंट्रल एटम है ये इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट होता है। पॉजिटिव चार्ज तो नहीं होता है, लेकिन फिर भी वो इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट होता है क्योंकि उसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है। तो पॉजिटिव चार्ज नहीं है लेकिन उसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, तो इसको इले-, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है बोरॉन। अब एन एच थ्री में सेंट्रल एटम कौन है? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन पर एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नजर आ रहा है, यानी एक्स्ट्रा पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन दे रहा है और बोरॉन इलेक्ट्रॉन ले रहा है। तो यहाँ पर एन एच थ्री ये इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर हो गया और B F three electron pair acceptor हो गया। तो डोनेशन यहाँ पर ये ले-, इलेक्ट्रॉन पेयर के लेन देन की वजह से जो बॉन्ड तैयार हुआ, इस बॉन्ड को हम कैसे बताएंगे? एरो के ज़रिए बताएंगे। यहाँ पर देखो बच्चों, एरो की जो टेल है वो टेल क्या बता रही है कि नाइट्रोजन ने इलेक्ट्रॉन पेयर दिया है, और इस एरो की जो हेड है वो क्या बता रहा है कि बोरॉन ने इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट किया है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो बॉन्ड तैयार हुआ, इस बॉन्ड को हम क्या बोलेंगे? कोऑर्डिनेट बॉन्ड या कोऑर्डिनेट कोवैलेंट बॉन्ड या डेटिव बॉन्ड। और ये जो कंपाउंड तैयार हुआ है इसको हम क्या बोलेंगे? कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बोलेंगे। इसको आयन क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि यहाँ पर कोई पॉजिटिव चार्ज आपको नज़र नहीं आ रहा है। तो ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है या दूसरा नाम है इसका कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। कभी-कभी इस स्ट्रक्चर को ऐसे भी इस तरह से लिखा जाता है, लाइक this, यानी स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, लेकिन यहाँ पर कोई चार्ज वगैरह नहीं रहेगा। समझ में आ गया आपको? तो यहाँ पर मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पूरा लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको लेक्चर समझ में आया है तो कमेंट कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।